गुद्मानी आपरिवन इस वीडियो में मैं क्लास एट के सेकंड चैप्टर जोगी लीनेर एक्वेशन वन वैरिबल के एक्ससाइज 2.3 का कोश्चन नमबर 8 डिसक्स करूंगा कोश्चन है solve the following equation and check your result कोश्चन 8 है 2x upon 3 plus 1 equal to 7x upon 15 plus 3 मैंने कोश्चन पहलेस कर रखा है जिसे की वीडियो शोटी बने बच्चों को देखने में प्राउबलम ना हो टाइम कम वेस्ट हो clear हमने कोश्चन यह कॉपी कर लिए इधर मैंने check your result कर रखा है पहले हम कोश्चन solve करेंगे 2x upon 3 plus 1 equal to 7x upon 15 plus 3 यह variable वाले जो टर्म से हमें एक साइट पर ले जाएंगे ठीक है यह positive था इधर जाएगा negative हो जाएगा यह positive था इधर जाएगे negative हो जाएगा like terms हमने एक साइट पर कठी कर लिए उसके बाद 3 और 15 है इन दोनों का हमने LCM लिया तो हमारा 15 LCM आ रहा है ठीक है यहाँ बच्चे LCM ध्यान से देखें कैसे करना होता है हम 3 के table में 15 देखें कितनी बार आता है 3 5 जा 15 होता है 5 यहाँ आ गया उपर से 2x के साथ multiple हो जाएगा क्लियर माने साइन ऐसे कैसे आ जाएगा 15 के table 15 बन जाए जाता है इंटू 7x उपर से आ जाएगा ठीक है 3-2 सुरी 3-1 कितना 2 आ गया positive sign क्यों आ है क्योंकि 3 बड़ा नंबर है ठीक है उसके बाद इन दोनों की multiple आ जाएगी 2 5 बे 10 और x साथ में आ रहा है माइनस 7 7x इंटू 1 7x आ जाएगा अपॉन 15 इकवल टू 2 उसके बाद यह लाइक टर्म हमारी 10 10x माइनस 7x माइनस हो जाएगा तो हमारा 3x आ जाएगा ठीक है यह इदर अंटर डिनोमेटर में यह इदर चला जाएगा 2 इंटू 15 हो जाएगा clear 2 इंटू 15 कितना 30 जिरो हो ज अप रूद 10 आई है हम क्या करेंगे जब हम चेक दरद करेंगे तो हम इस question में जो हमारा question है उसमें x क्या डालेंगे X value क्या जालेंगे 10 डालेंगे जहां की भी X है वहां हम 10 डाल देंगे ठीक है जैसे कि 2 x 10 7 x 10 ठीक है उसके बाद हम solve करते रहेंगे इधर का इधर solve करेंगे इधर का इधर solve करेंगे ठीक है 2 x 10 plus 1 upon 3 7 x 10 15 upon 15 plus 3 2 x 10 20 upon 3 7 x 10 70 upon 15 plus 3 यह हमने simplify कर दे है 15 5 को टेबल में 5 3 जा 15 5 14 जा 70 उसके बाद यहां पर 1 था 1 के नीचे कुछ नहीं था उसका मतलब 1 होता है ठीक है अब इन दोनों का SM लेंगे SM 3 आ गया अब 3 के टेबल में 3 कितनी बार जाता 1 जा जाता है 20 के साथ 1 से मली जा 20 आ गया 1 के टेबल में 3 कितनी बार जाता 3 जा 3 यहां आ गया 1 उपर से यहां आ गया ठीक है Same way here ऐसे हम लेंगे यहां पर 3 बचा है यहां 1 तो 3 आ गया 3 के टेबल में 3 कितनी बार जाता 1 जा 1 इंटू 14 14 प्लस 3 1 के टेबल में 3 कितनी बार जाता 3 जा और 3 उपर से आगा 3 3 होगा ठीक है उसके बाद 20 20 प्लस यह 3 इंटू 1 है तो 3 बचेगा तो 20 प्लस 3 23 अपॉन 3 यहाँ पर हमारा 14 प्लस 3 3 जा कितना होता है 9 होता है 9 प्लस 14 कितना होता है 23 अपॉन 3 जैसे बाप्लोड करूँगा आपको इसका नोडिविशन मिलता रहेगा ठीक है बहुत जल्द मैं नेक्स्ट को एक्स्पेंग करूँगा जो की कोशन नमबर 9 इस एकस्पस करूँगा ओके वीडियो देखने के लिए ठेंक्यू बहुत जल्द मैं ने वीडियो को साथ आँगा बाई बाई टेक केर अवरिवन